तो लास्ट की वीडियो में हमने Apex Legends Mobile के 4 Legends के बारे में समझ लिया था और इस Part 2 वीडियो में हम बाकी के बचे 4 Legends के बारे में जानेंगे अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो प्लीज पहले उस वीडियो को देख लें जिसके अंदर एक एनमी अगर आ जाए तो उसका दम घुटने लगता है Nox Gas सिर्फ Caustic के पास होती है और इसके इस्तेमाल से आप आईदर एनमी को चोक करके मार सकते हैं या इसका यूज आप एज़ा स्मोक भी कर सकते हैं तो गैस Caustic की जो पैसिव अबिलिटी होती है उसको हम कहते है Nox Vision जिसकी हल्प से सिर्फ Caustic को वो एनमीज दिख जाते हैं जो Nox Gas में होते हैं और जो कि बाकी प्लेयर्स को नहीं दिखते गैस Caustic के पैसिव अबिलिटी के खासियत ये भी होती है कि अगर किसी एनमी टीम का Caustic अगर आपके टीम के Caustic पे Nox Gas यूज करता है तो आपके टीम के Caustic को कोई डैमेज नहीं होता तो गैस Caustic के टैक्टिकल अबिलिटी को Nox Gas Trap कहते हैं जिसकी हल्प से Caustic 6 Gas Canisters को मैप पे प्लेस कर सकता है और इस पर जब भी कोई गोली चलाई जाती है तो ये कैनिस्टर्स बर्ष्ट हो जाते हैं और इसमें से Nox Gas निकलने लगता है और जिसके अंदर आने से एनमी इसको 5 डैमेज पर सकेंड होने लगता है और इसके अंदर एनमी स्प्रिंट भी नहीं कर सकता मतलब एनमी के रन करने की कैपसिटी चली जाती है तो गैस इसका कूल डाउन टाइम होता है 25 सेकंड कॉस्टिक के अल्टिमेट अबलिटी को हम कहते है Nox Gas Grenade जिसकी हल्प से कॉस्टिक एक Nox Gas Grenade थोरो करता है जो की एक बहुत ही लार्ज एरिया को कवर करता है ले रहा होता है यह खुद बखुद हीव हो जाता है और इसकी हीलिंग की स्पीड होती है 1.5 HP per second और ऑक्टेन की टाक्टिकल एबलिटी को हम कहते है स्टिम जिसकी हेल्प से ऑक्टेन की चलने की स्पीड 30% बढ़ जाती है लेकिन इसके use से octane को 12 hp lose करनी पड़ती है मतलब octane जब भी अपनी steam ability को use करता है तो उसकी 12 hp चली जाती है इसका cooldown time होता है 2 seconds guys octane की ultimate ability को हम कहते है launch pad जिसकी help से octane एक jump pad deploy कर सकता है और अगर कोई भी उस jump pad पर pair रखता है तो वो बहुत तेजी से हवा में उचल जाता है और दुबारा jump button दबाने पर player दुबारा से एक बार jump कर सकता है जिसको हम double jump कहते है इसका cooldown time होता है 1 minute तो guys अब हम बात करते हैं Watson के बारे में Watson के passive ability को हम कहते है spark of genius जिसकी help से Watson के shield automatically charge हो जाते है अगर Watson को 6 seconds के लिए कोई damage ना हो तो Watson के tactical ability को हम कहते है perimeter security जिसकी help से Watson एक electrified fence बना सकती है जिसके at a time up to 12 notes active हो सकते है इस fence की खासियत यह होती है कि अगर कोई भी enemy इससे cross करता है तो Watson को पता चल जाता है प्लस enemy को 15 का damage बढ़ता है और उसका movement speed भी 1 से 2 seconds के लिए slow हो जाता है इसका cool down time होता है 30 seconds तो guys Watson के ultimate ability के बारे में बात करें तो इसके ultimate ability हो कहते है interception pylon जिसकी help से Watson एक pylon deploy कर देती है जो कि सभी incoming danger जैसे कि कोई भी grenades या bangalore के air strike या gibraltar के bombs को इसके radius में आने से पहले ये pylon destroy कर देता है और साथ ही साथ इसके radius में आने वाले सभी players के shield को slowly recharge कर देता है इसका cool down time होता है 3 minute तो guys अब आज आते हैं apex के सबसे last legend पे जिसका नाम है gibraltar gibraltar दिखने में बहुत बड़ा होता है और जब आप game खेलोगे तो ऐसा feel होगा जैसे ये boss slow run कर रहा है लेकिन ऐसा नहीं होता है इसकी speed भी बाकी legends के बराबर ही होती है तो guys जिबraltar के passive ability के बारे में बात करें इसके passive ability को हम gun shield कहते हैं जिसकी help से जिबraltar जब भी aim करता है इसके upper body को protect करने के लिए एक shield appear हो जाती है जिसकी 50 HP होती है और एक बार ये shield destroy होने के बाद 9 seconds के बाद ये shield वापस आ जाती है guys जिबraltar के tactical ability को हम dome of protection कहते हैं जिसकी help से जिबraltar 12 seconds के लिए एक dome के shape का shield deploy कर देता है जो कि कोई भी bullet या grenade को ना तो अंदर आने देता है और ना ही अंदर से बाहर जाने देता है और इस doom के अंदर जिबraltar किसी भी knock teammate को 25% fast revive कर सकता है इसका cool down time होता है 30 seconds तो guys जिबraltar के ultimate ability को हम कहते हैं defensive bombardment जिसकी help से जिबraltar एक smoke grenade फेक कर 6 seconds का air strike बुला सकता है जिसमें missiles नहीं बलकी 24 meter radius में bombs गिरने लगते हैं और enemies को 40 का damage होता है इस bomb से hit हो जाने पर इसका cool down time होता है 4.5 minutes तो guys यह apex legend mobile के बाकी के 4 legends थे I hope कि आपको इनके भी abilities के बारे में समझ में आ गया होगा और आपको ये videos helpful लगा तो please एक like कर दीजेगा और किसी भी तरह के doubt होने पर आप comment में जरूर बताईएगा अगर आपने अभी भी इनके बाकी के 4 legends के बारे में नहीं देखा तो आप description में दिये गए link पे click करके या उपर R.I.I. बटन पे click करके उस video को देख सकते हैं तो guys आप लोग please इस channel को subscribe करके बेन लोटिफिकेशन ओन कर देना ताकि future के वीडियो मिस ना हो तो guys इस video के लिए इतना ही मिलते हैं आप से किसी next video में अब तक के लिए peace